भरण पोषण यानी maintenance, जब पत्नी पति से भरण पोषण लेना चाहे, कई बार पति सोचता है मैं भी पत्नी से भरण पोषण ले सकता हूँ क्या, और इतने सारे कानून, इतने सारे कानून, उतना ही डाउट, किस कानून के अंतर्गत क्लेम करें, किस कानून के अंतर्गत केस फाइल करें, ये कंफ्यूजन क्रिएट कर देता है। जी हाँ, इस वीडियो में ज़रा बात करें कितने प्रकार के कानून हैं, कहाँ कहाँ भरण पोषण यानी maintenance की बात करी गई है और आपके लिए क्या बेहतर हो सकता है, किस धारा के अंतर्गत, किस सेक्शन के अंतर्गत अगर आप maintenance का क्लेम केस फाइल करें तो आपको क्या होगा बेनिफिट। चलिए शुरुआत करते हैं। आपने शुरुआत जो की है वो अशोक पांडे के साथ की है। Online legal advice आपका अपना चैनल है, कानून से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल के माध्यम से मिलती है, इसलिए सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। चलिए शुरुआत करें और बात करते हैं कि क्या है maintenance के अलग-अलग प्रोविजन। तो हिंदू मैरिज एक्ट 1955 का कानून, जहां पर सेक्शन 24 इंपॉर्टेंट है, भरण पोषण की बात करती है। अब यहां पर जो भरण पोषण है पत्नी पति के साथ में क्लेम कर सकती है और उसकी जो कंडीशंस है बाकी कानून के जैसी ही है। लेकिन अब इस पे बात आपको ये ध्यान में रखनी पड़ेगी कि जब कभी भी आप section 9 restitution, conjugal right, divorce का, जुडिशियल सेपरेशन का, एनलमेंट का केस फाइल करें या वॉइड वॉइडेबल मैरिज का अगर आपका कोई केस है सेक्शन 11 12 का, तो उस कंडीशन पर आप धारा 24 का एप्लीकेशन भी लगा सकते हैं। जी हाँ, तो यहां पर कोर्ट आपको maintenance अवार्ड कर सकती है धारा 24 के अंतर्गत। अगर आपका बच्चे को लेकर के कोई डिस्प्यूट चल रहा है और केवल और केवल आप बच्चे के लिए maintenance करना चाहते हैं या आप अपने आप को भी इंक्लूड करना चाहें, तो वहां पर एक दूसरा कानून आ जाता है जिसकी धारा 18 the Hindu adoption and maintenance act of 1956 काम में आती है, जहां पर आप क्लेम कर सकते हैं बच्चे, बच्चे के लिए जो भी आपको भरण पोषण क्लेम करना है। तो ये आप धारा 18 Hindu adoption and maintenance act 1956 में करेंगे। अब एक और विशेष कानून जो सभी के लिए है, ज़्यादातर जो maintenance के भरण पोषण के केसेस किए जाते हैं वो धारा 125 क्रिमिनल प्रोसीजर कोड में किए जाते हैं और ये ठीक भी है इस वजह से क्योंकि इसमें कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, ये सारे धर्मों के लिए, सारे लोगों के लिए, जो भी सिटीजन ऑफ इंडिया है वो क्लेम कर सकता है 125 के अंतर्गत। और इसमें कोई स्पेशल ऐसा नहीं है कि भाई अगर आप Hindu law बिलोंग कर रहे हो या muslim law या Cristian Law तभी आप कर सकोगे या नहीं, ये सबके लिए बराबर है। तो धारा 125 बहुत ज़रूरी है जहां पर आप maintenance का या भरण पोषण का केस कर सकते हैं। और ये क्योंकि सेंट्रलाइज्ड एक्ट है, मतलब criminal procedure code all over India applicable है, तो आप कहीं पर भी कर सकते हैं, इसके प्रावधान कहीं पर भी अलग नहीं है। अब दूसरी एक जो बात आ जाती है कानून की, सेक्शन 23, सेक्शन 23 किसका? The protection of women from domestic violence act 2000। अब इसमें क्या है कि जब डीवी एक्ट का केस किया जाता है, घरेलू हिंसा 2005 का जो ये कानून है, घरेलू हिंसा के जो मामले होते हैं जहां पर पति पत्नी के साथ मारपीट करता है, सास ससुर परेशान करते हैं, उसको घर से बाहर निकाल देते हैं, और जहां पर घरेलू हिंसा से संबंधित मामला हो वहां पर मैजिस्ट्रेट कोर्ट को पावर दिया गया है कि वो interim maintenance या एक्स पार्टी maintenance या जो भी maintenance भरण पोषण की राशि है वो धारा 23 के अंतर्गत दे सके पत्नी को, जहां पर घरेलू हिंसा के बाद। तो आपको ये ध्यान में रखना है, जहां मारपीट करी गई है, परेशान किया गया है, निकाल दिया गया घर से, तो डोमेस्टिक वायलेंस का जब कभी भी आप केस फाइल करें तो वहां पर सेक्शन 23 में maintenance का आप क्लेम कर सकते हैं। तो ये अलग-अलग कानून हो गए। अब कई लोग जो शादी करते हैं वो स्पेशल मैरिज एक्ट यानी कोर्ट मैरिज करते हैं। तो जब आप कोर्ट मैरिज करते हैं, स्पेशल मैरिज एक्ट 1954 की धारा 36 इंपॉर्टेंट है, जहां पर आप maintenance का क्लेम कर सकते हैं, भरण पोषण का क्लेम कर सकते हैं। तो मैंने आपको कितने कानून बता दिए, काफ़ी सारे बता दिए। सबसे पहले सेक्शन 24 हिंदू मैरिज एक्ट बताया, फिर 125 सीआरपीसी आपको बताया, क्रिमिनल प्रोसीजर कोड जो कि सबके लिए बराबर है, फिर Hindu adoption and maintenance act section 18 बताया, धारा 18 1956 का जो कानून है। उसके बाद हमने domestic violence act, the protection of women from domestic violence act 2005 के कानून की बात की, जहां पर धारा 23 है। और उसके बाद हमने एक और secular law special marriage act 1954 की बात की, जहां पर सेक्शन 36 में बताया गया है कि भरण पोषण क्लेम किया जा सकता है, maintenance क्लेम किया जा सकता है। अब किन बातों को आपको ध्यान में रखना है? इन बातों को ध्यान में रखना है कि जब कभी भी मैट्रिमोनियल प्रोसीडिंग्स या डिस्प्यूट में आप जाएं और भरण पोषण की आप बात करें तो वहां पर पत्नी कमा नहीं सकती, वो सफिशिएंटली अर्न नहीं कर सकती, बच्चा उसके साथ में है तो बच्चे के, अ, जो, अ, हर महीने के जो खर्च हैं वो आप क्लेम कर सकते हैं। और लेजिस्लेचर्स ने कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया है, जैसे डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया मतलब पुरुष भी क्लेम कर सकते हैं, बट कुछ एक्सेप्शनल केसेस हैं। कौन से एक्सेप्शनल केसेस हैं, क्या होते हैं, उसको किसी और वीडियो में हम कवर करेंगे, बात करेंगे। मैंने ऑलरेडी इसके पहले ही बताया था कि हस्बैंड कब maintenance क्लेम कर सकते हैं अपने wife से, बट वो एक्सेप्शनल केसेस हैं। लेकिन ज़्यादातर ये जो सारे मैंने आपको कानून बताए, इन सभी कानून में कुछ बातें आपको ध्यान में रखनी पड़ेगी कि एडुकेशन यानी पढ़ाई लिखाई महिला की क्या है और हस्बैंड की क्या है, उससे क्या maintenance में फ़र्क पड़ता है। क्वालिफिकेशंस मतलब उन्होंने क्या डिग्री अपने हाथ में रखी हुई है, मतलब एडुकेशन क्वालिफिकेशन उनकी क्या है। अर्निंग कितनी है, कैपेबिलिटी ऑफ अर्निंग कितनी है, वो कमा कैसे सकते हैं, उनको क्या कोई रेंटल इनकम आ रही है या नहीं, कहीं जॉब कर रहे हैं कि नहीं, कमा रहे हैं तो कितना कमा रहे हैं, नहीं कमा रहे हैं तो क्या उनकी कैपेबिलिटी है। इन सारी चीज़ों को कोर्ट ध्यान में रखती है। और ये जो मैंने आपको लास्ट में कुछ टर्म्स बताई कि भाई एडुकेशन क्वालिफिकेशन का क्या होगा और इसके साथ ही उनकी कैपेबिलिटी ऑफ अर्निंग है तो उससे क्या maintenance पे प्रभाव पड़ेगा, उसके ऊपर बात करेंगे। ये वीडियो था जहां पर मैंने आपको बताया, और ज़्यादातर जो केसेस हैं 125 सीआरपीसी के अंतर्गत किए जाते हैं, क्रिमिनल प्रोसीजर कोड सेक्शन के अंतर्गत किए जाते हैं, 125 धारा के अंतर्गत। तो आप भी ज़्यादा कोशिश कीजिए कि इसी धारा के अंतर्गत जाएं, क्योंकि इसमें आसानी से रिकवरी हो जाती है। मतलब क्योंकि क्रिमिनल प्रोसीजर कोड है और इसमें रिकवरी के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। अगर कई बार पति maintenance नहीं भी देता है तो रिकवर कैसे होगा, उसे क्या जेल जाना पड़ेगा, नहीं जाना पड़ेगा, तो इसमें काफ़ी बेहतर तरीके से रिकवरी हो जाती है। तो एक बेस्ट ऑप्शन है। अदरवाइज जो दूसरे सेक्शंस मैंने बताए उसका भी आप क्लेम कर सकते हैं, किस कंडीशन में करेंगे वो ऑलरेडी मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया। Section 24, section 125, section 18 Hindu adoption maintenance act, section 23 the protection of women from domestic violence act और सेक्शन 36 स्पेशल मैरिज एक्ट, ये सारे कुछ रेलिवेंट प्रोविजन है जो आपको ध्यान में रखने चाहिए। आपको ये जानकारी कैसी लगी मुझे कमेंट, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। इसके साथ ही किसी परेशानी के लिए यदि आप करना चाहते हैं बात, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डिटेल है, लिंक है, जहां से आप डायरेक्ट अपॉइंटमेंट बुक करके भी कर सकते हैं मुझे बात। आप सभी ने जो कीमती महत्वपूर्ण समय आपका मुझे यानी अशोक पांडे को दिया, आपका धन्यवाद। Online legal advice subscribe ज़रूर कर लें। कानून की जानकारी और लेटेस्ट इन्फॉर्मेटिव लीगल वीडियोज़ आपको इस चैनल के माध्यम से मिलते रहेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में।